नमस्कार दोस्तों, YT Manoj Kumar की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के लिए आपका भाई आप लोगों के लिए न्यू काम की खबरें ला रहा है, जो कि only for defence deal, defence news और Top Defence News के तहत आगे बढ़ रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पे न्यू है, फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, आप लोगों को तहे दिल से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, रेडी ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो टाइटल आपने फाइंड आउट किए हैं, नए सौदे की नए समझौते, भारत america ने पांच अहम डिफेंस डील पर किया साइन, जानिए क्या है वो ऐतिहासिक। आने वाला दिन में फ्रेंड्स, यदि मैं बात करूं, भारत कहीं ना कहीं अपने डिफेंस डील, डिफेंस प्रणाली को आगे बढ़ा रहा है। उस हिसाब से हम बात करेंगे, Indian Army, Navy और Air-Force में डेली बेसिस में न्यू वेपन सिस्टम का इजाफा हो रहा है। साथ ही साथ Atmanirbhar Bharat के तहत भारत अपने देश में स्वदेशी ज्ञान कौशल भरा वेपन सिस्टम को आगे मॉडिफाई कर रहा है और तकनीक भरा देश को आगे बढ़ा रहा है, आगे विकसित करने की कोशिश कर रहा है। जहाँ पर न्यू अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, आप सबको पता होगा, अभी हाल ही में पीएम मोदी america दौरे पे थे और वहां पर जो बाइडेन के साथ कुछ ऐसा पांच अहम डिफेंस डील के बारे में बात हुआ है, जो आने वाला दिन में चाइना और पाकिस्तान को हिला के रख देगा, साथ ही साथ जितने भी पड़ोसी देश है। तो इस हिसाब से आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, जो कि आज ये भारतीय, आज ये इंडियन आप लोगों को ये सारा चीज़ जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आगे जाकर भारत कहीं ना कहीं डिफेंस क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है। साथ ही साथ देश का जीडीपी और इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था कहीं ना कहीं दो से तीन गुना होने वाला है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। यदि मैं बात करूं फ्रेंड्स, डिफेंस डील इंडिया के तहत यहां पर america और भारत में एक राष्ट्र अध्यक्ष के बीच हुए अहम समझौता की इक्कीसवीं सदी में भारत और america के बीच हुए अहम रक्षा समझौता में से एक माना जा सकता है, जो आगे जाकर काफ़ी हद तक ऐतिहासिक हो सकता है। यदि मैं बात करूं डील क्या है इंडिया और यूएस के बीच, फर्स्ट पॉइंट, america की तीन दिवसीय राजकीय दौरे पर गए पीएम मोदी ने शुक्रवार यानी कि तेईस जून को राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ द्विपाक्षिक बातचीत की है। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच कई मुद्दे पर बात हुआ, जिसमें दोनों ही नेता कुल पांच समझौते पर आगे बढ़ने की राजी हुए हैं। दोनों नेताओं ने अपने संयुक्त संबोधन में रक्षा और आर्थिक सहयोग, इंटेलिजेंसी ट्रांसफर, कृषि जैसे मुद्दे पर आगे बढ़ने की बात स्वीकार की है। यदि मैं बात करूं हाल ही की रक्षा क्षेत्र में दोनों देश की, यदि मैं बात करूं आगे बढ़ रहा है, उसी हिसाब में रक्षा क्षेत्र में दोनों और तीनों के बीच हुई डील में बेहद अहम माने जा रहे हैं। यदि मैं बात करूं यहाँ पर जो न्यू अपडेट आ रहा है और इस दोनों देश की जो कि नेताओं है एक दूसरे के साथ इस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए कुल पांच बड़े समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें आने वाला दिन में भारत america एक दूसरे की अहम सहयोगी बन जाएंगे। तो क्या है वो पांच अहम समझौता, आइए आज के इस टॉपिक पर बात करते हैं। दोनों देश की राष्ट्र अध्यक्ष में पहले समझौते में भारत यहाँ पर निर्मित स्वदेशी विमान तेजस के लिए सेकेंड जनरेशन जाई फोर वन फोर जेट इंजन के निर्माण पर हस्ताक्षर किया है। इसके मुताबिक america भारत के विमान पार्ट और उत्पादन कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड यानी कि HAL की तकनीक और ट्रांसफर करेगी और इन जेट इंजन के निर्माण में मदद करेगी। दूसरे समझौते के मुकाबले दोनों ही देश में एम ट्रिपल सेवन लाइट हथियार तोप की अपग्रेड करने पर काम करेगी। इन तोप का निर्माण इन तोपों का निर्माण कहीं किया जाएगा इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं मिला है। लेकिन तीसरे समझौते के मुताबिक दोनों देश यहाँ पर न्यू अपडेट जो आ रहा है, दोनों देश यहाँ पर ट्रांसफ़र और यदि मैं बात करूँ बख्तरबंद गाड़ियाँ वाहनों के तहत उत्पादन करेंगी, जिसमें ये ज़्यादातर का उत्पादन भारत में किया जाने की संभावना है। तो इस चीज़ को कहीं ना कहीं आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जो ये तीसरे समझौता है वो कहीं ना कहीं देश के लिए काफ़ी हद तक सही है। तो तीसरे समझौते जो मैं बता रहा हूँ, तीसरे समझौते के मुताबिक यहाँ पर दोनों देश का कहीं ना कहीं इकोनॉमिक और अर्थव्यवस्था को काफ़ी हद तक आगे बढ़ा सकता है, जो कि अपडेट हो रहा है friends YT Manoj Kumar की यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर पीएम मोदी ने जबकि भारत की पीएम यहाँ पर america जा रहे हैं, तो इस हिसाब से कहीं ना कहीं आगे इस चीज़ को अपडेट किया गया है। तो इस हिसाब से जो अपडेट आ रहा है, साइन किया गया है manufacturing generation G E four one four jet engine के बारे में, जो कि america ट्रांसफर टेक्नोलॉजी और साथ ही साथ Indian aviation part production company Hindustan aeronautic limited के तहत इस चीज़ को आगे बढ़ाया दिया जाएगा, जो कि तीसरे समझौते में आता है। चौथे समझौते के मुताबिक america यहाँ पर प्रेडिटर ड्रोन भारत को दिया जाएगा, जिससे भारत की सुरक्षा एजेंसी और विभिन्न सैन्य उपदेश में इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। और इन ड्रोन की उत्पादन का तकनीक ट्रांसफर भारत में किया जाएगा। पांचवी समानार्थक समझौते के मुताबिक america की दूर तक मार करने वाली बम मिसाइल को उत्पादन भी भारत में होगा। तो यहाँ पर जो बाइडन ने ये पांच अपडेट और ये पांच समझौता दोनों नेताओं के बीच अपडेट हुआ है। तो आने वाला दिन में भारत प्रगति के पथ पर आगे बढ़ रहा है। उसी हिसाब से यदि हम बात करेंगे, भारत को सहायता करने के लिए विभिन्न भी पड़ोसी देश आगे हाथ बढ़ा चुके हैं, क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जो कि हर किसी को मदद करता है, हर कई देशों को सहायता करता है कोई भी मुसीबत में। चाहे आप पुराने हिस्ट्री खोल के देख लीजिए, कहीं ना कहीं आपको इसके बारे में पता लग जाएगा फ्रेंड्स। तो आपको आज का ये टॉपिक कैसा लगा फ्रेंड्स, जरूर comment बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। तब तक के लिए friends keep watching YT Manoj Kumar. ऐसे ही तमाम defence deal, top defence news की अपडेट के लिए और डेली अपडेट के लिए फ्रेंड्स आप आपके भाई को सपोर्ट कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करके। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for your support.